आगे बढ़ने से पहले दोस्तों ध्यान रखिए, हम कोई फाइनेंशियल एडवाइजर नहीं है। इस वीडियो में हम हमारे खुद के पर्सनल ओपिनियन शेयर कर रहे हैं, हमारे खुद की पर्सनल research के ऊपर बेस्ड। आप कोई भी इन्वेस्टमेंट करते हैं उससे पहले हम आपको ये एडवाइस करेंगे, आप खुद की पर्सनल research ज़रूर करें। आपके प्रॉफिट या लॉस की हम कोई भी जिम्मेदारी नहीं लेते हैं। Hello friends, welcome back to crypto India channel. Crypto India channel में दोस्तों फिर से एक बार आपका स्वागत है। तो दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करेंगे Binance Coin की, और Binance Coin के अंदर आप trading करके अपनी जो इन्वेस्टमेंट है उसको ऑलमोस्ट डबल कर सकते हैं जून मंथ के अंदर। हम ऐसा क्यों बोल रहे हैं वो आपसे हम वीडियो के अंदर शेयर करेंगे। तो सबसे पहले दोस्तों हम Binance का price चार्ट देखते हैं और आप देखेंगे लास्ट फ्यू आवर्स के अंदर काफ़ी ज़्यादा राइज कर गया है और हमने भी इसको कल रात को ही जस्ट परचेज़ किया था। ये स्पाइक होने से पहले अनएक्सपेक्टेडली, ऑल्दो हमने ये सोचा था कि ये जो स्पाइक है थोड़ा लेट आएगा। आप यहाँ पर देख सकते हैं हमने point zero zero one six eight eight six का कल रात को ये परचेज़ किया था। थोड़े ये ट्रांजैक्शंस यहाँ पर करे हुए हैं और ऑलरेडी अभी जो आप देख सकते हैं price वो point zero zero one eight four three two के अराउंड चल रही है। तो मेन अब मुद्दे पे आते हैं दोस्तों और ये बात करते हैं कि Binance की price क्यों राइज करेगी। तो दोस्तों उसका मेन रीज़न ये है कि Binance का जो क्वार्टरली coin burn है वो आने वाला है और जो coin burn है वो होगा जुलाई के अंदर। तो अगर आप प्रीवियस ट्रेंड देखेंगे Binance की coin burn का और उसका इम्पैक्ट देखेंगे तो हमेशा ऑलमोस्ट एक महीने पहले, तीस दिन पहले या बीस दिन पहले उसका इम्पैक्ट दिखने लग जाता है। इस बार हमने एक्सपेक्ट करा था कि अराउंड ये नाइन्थ या टेंथ ऑफ जून के अराउंड चालू होगा जो फर्स्ट स्पाइक आएगी, लेकिन लग रहा है कि यहाँ पर जो स्पाइक है वो बहुत जल्दी और बहुत पहले ही यहाँ पर आ चुकी है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों, आपके लिए हमने पूरा डेटा यहाँ पर निकाल के रखा हुआ है। ये यहाँ पर जो था ये Binance का फर्स्ट क्वार्टर का burn था और आप यहाँ पर देख सकते हैं अराउंड इलेवन डेज़ के लिए चला था। इतना बड़ा कोई लंबे ड्यूरेशन के लिए नहीं चला, लेकिन इसके अंदर थोड़ा price में काफ़ी स्पाइक आने को दिखा था। उसके बाद जो ये बुल मार्केट चल रहा था जिसमें तो खतरनाक आपको पता ही है bitcoin एकदम उन्नीस हज़ार डॉलर तक जाके आया था, जहाँ पर तो सारे कॉइन्स ही राइज कर रहे थे। तो यहाँ पर भी काफ़ी राइज करता था, अराउंड ट्वेंटी नाइन डेज़ के लिए bnb की जो price थी ऊपर गई थी और यहाँ पर भी क्वार्टरली burn हुआ था। तो इसको हमने इतना कंसिडर नहीं करा हमारे एनालिसिस के अंदर, क्योंकि बेसिकली बुल मार्केट था और बहुत ज़्यादा price यहाँ पर ऑलरेडी हाई चल रही थी, ये एक्चुअल फिगर्स नहीं देगा। लेकिन उसके बाद फिर आप ये देख सकते हैं क्वार्टर थ्री का coin burn था, जिसके बारे में भी हमने आपको सबसे पहले नोटिफाई किया था। आप में से बहुत लोगों ने इसके अंदर पैसे कमाए थे और इस बार भी इस coin burn के बारे में भी आपको बता रहे हैं और, और हम होप करते हैं इसके अंदर भी आप पैसे कमाएं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों, ये जो लास्ट coin burn हुआ था आप देख सकते हैं ट्वेंटी थ्री डेज़ के लिए चला था, बारह मार्च से चालू हो गई थी इसकी price राइज होनी और फिर ये थर्ड ऑफ अप्रैल तक चला था और उसके बाद डिप होना चालू हो गया था। तो दोस्तों यहाँ पर आप ये पूरा डेटा देख सकते हैं जो आपके सामने हमने निकाल के रखा हुआ है। तो और इसके अंदर हमारी क्वार्टर फोर की burn की prediction भी है कि कितने कॉइन्स burn हो सकते हैं, कितनी price राइज कर सकती है। तो Binance का जो पहला coin burn हुआ था दोस्तों वो आप देख सकते हैं यहाँ पर अट्ठारह हज़ार satoshi से पैंतालीस हज़ार satoshi तक गया था और एक तरह से इसमें टू एक्स रिटर्न मिला था। उसके बाद जो दिसंबर का बुल मार्केट था वहाँ पर आप देख सकते हैं ये अराउंड आप सोलह हज़ार ही मान लीजिए, सोलह हज़ार satoshi से लेके एक लाख अस्सी हज़ार satoshi तक गया था। तो यहाँ पर तो इलेवन एक्स रिटर्न मिल गया था लोगों को और ये अराउंड ट्वेंटी नाइन डेज के लिए पूरा ड्यूरेशन चला था। लेकिन इसको हम इतना कंसिडर नहीं करें जैसा आपको पहले बोला कि बुल मार्केट था वो।
तो उसके बाद क्वार्टर थ्री की बात करें तो दोस्तों आप देख सकते हैं एटी सिक्स थाउजेंड से bnb की price गई थी एक लाख नब्बे हज़ार के करीब, आप मान लीजिए नब्बे हज़ार satoshi के अराउंड, और यहाँ पर भी एक तरह से टू एक्स रिटर्न मिला था। तो अब ये जो फोर्थ coin burn होने वाला है इसमें हम क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं? तो सबसे पहले दोस्तों हम आपको फोर्थ burn का एक तरह से हमारा prediction बता देते हैं। जो एक तरह से नॉर्मली लास्ट ट्रेंड चल रहा है उसके अकॉर्डिंग जो coin burn होगा Binance का वो होगा फिफ्टींथ ऑफ जुलाई तक। और इस बार हम ये एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि bnb एक लाख साठ हज़ार से तीन लाख बीस हज़ार satoshi तक जा सकता है, मतलब आपको डबल एक्स मिल सकता है। ये एक तरह से हमने थोड़ा कम ही फिगर लगाया, इससे ज़्यादा भी मिल सकता है। और जो ड्यूरेशन होगा हमने ये माना था, अनुमान लगा कि, कि एक तरह से 21 डेज़ के लिए ये ड्यूरेशन चलेगा। लेकिन जैसा आप देख सकते हैं दोस्तों ये स्टेटिस्टिक्स पहले निकाले थे, research करने में थोड़ा टाइम लगता है, लेकिन उससे पहले ही यहाँ पर ये जो price का बम्प है ये ऑलरेडी आ चुका है। तो ये जो एक राइज है दोस्तों, हो सकता है आगे जाके Binance को बड़ा अनाउंसमेंट करने वाला है, और अगर अनाउंसमेंट नहीं करने वाला है तो ये लग रहा है कि coin burn की जो वेव्स आती हैं वो इस बार जल्दी आ गई। तो दोस्तों तो दोस्तों जैसे आप अगर देखेंगे कि जो price होती है वो coin burn से पहले कब से राइज करना स्टार्ट करती है, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं क्वार्टर वन का जो burn था उसका जो एक तरह से price राइज होनी स्टार्ट हुई थी वो थी बाईस सितंबर 2017 को। उसके बाद जो क्वार्टर टू का burn हुआ था वो तेरह दिसंबर को स्टार्ट हो गई थी 2017 को। और उसके फिर क्वार्टर थ्री का जो हुआ था वो था बारह मार्च को 2018। तो इस बार भी हमने एक्सपेक्ट करा था कि इस बार भी अगर coin burn का जो price स्पाइक स्टार्ट होती है, एकदम से bnb की price ऊपर जानी स्टार्ट होगी, वो हो सकती है 10 से 12 जून के बीच में। लेकिन यहाँ पर आप देख ही सकते हैं कि उससे पहले ही आ गया एक तरह से, जिस तरह से आप देख सकते हैं इकतीस मई को ही आ गया, तो अराउंड 10 दिन पहले ही एकदम से price राइज कर गई है इसकी। तो एक तरह से हो सकता है किसी और news अनाउंसमेंट के चक्कर में वो शायद इनसाइड कुछ इनकी अलग से news के बारे में बात हो रही है जो आगे जाके जाए, नहीं तो फिर ये coin burn का ही एक तरह से इंपैक्ट या रिजल्ट है जो इस नेक्स्ट पूरे मंथ के अंदर हमको देखने को मिलेगा। तो दोस्तों अब ये बात करें कि क्या Binance Coin के अंदर हमको इन्वेस्टमेंट करना चाहिए और क्या इसके अंदर सही में हमको टू एक्स रिटर्न मिलेगा कि नहीं। तो दोस्तों डेटा देखिए आपके सामने है जो हमने कैलकुलेट करके पूरा निकाल रखा है। हमने इसके अंदर इन्वेस्टमेंट ऑलरेडी कर लिया, कल रात को हमने यहाँ पर आपको दिखाई रखा है, कल रात को ही हमने coin परचेस कर लिए थे जो हमारी research थी उसके बेसिस के ऊपर। अब अगर Binance Coin को बात करने की बात करें दोस्तों तो आप ऑलरेडी देख सकते हैं यहाँ पर थोड़ा स्टेबल होने की कोशिश कर रहा है Binance coin around point zero zero one eight, एक लाख अस्सी हज़ार satoshi के अराउंड। तो आप चाहें दोस्तों तो इसको परचेस कर सकते हैं। आज और कल में Binance Coin की price स्पाइक कर सकती है क्योंकि ये फर्स्ट वेव लग रही है हमको एक तरह से, तो ये स्पाइक कर सकती है और उसके बाद थोड़ा करेक्शन होगा, नीचे आएगा, लेकिन फिर वापस price स्पाइक करेगी। तो एक तरह से आइडिया लेने के लिए आप पास्ट का एकदम ट्रेंड देख सकते हैं दोस्तों, जिस तरह से यहाँ पर ये स्पाइक करी, फर्स्ट वेव आ गई, फिर उसके बाद करेक्शन हुआ, फिर सेकंड वेव आ गई, फिर करेक्शन हो गया, फिर ये थर्ड वेव आ गई। तो इसी तरह से जून मंथ के अंदर भी तीन वेव आएगी। अभी जो ये चालू हो गई ये फर्स्ट वेव हो सकती है, उसके बाद आपको सेकंड वेव भी देखने को मिलेगी ऐसी, और एक थर्ड वेव भी आपको देखने को मिलेगी जो हो सकता है नेक्स्ट ट्वेंटी डेज के बीच में आपको देखने को मिल जाए। बाकी आपको हम ये एडवाइस करेंगे एग्जैक्टली आपको bnb के अंदर से एग्जिट कब करना है, उसके लिए अगर आपको अपडेटेड रहना है तो आप हमको Telegram channel पे ज्वाइन कर सकते हैं, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ पर हम आपको अपडेट करेंगे, जैसे हमने लास्ट टाइम bnb coin के लिए भी आपको अपडेट करा था। प्लस अगर आपने ट्रॉन के अंदर इस बार कुछ थोड़ा लॉस खाया है तो ये भी एक बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है। लेकिन दोस्तों इन्वेस्टमेंट करने से पहले ये ध्यान रखिएगा, ये जो research है हमारी खुद की पर्सनल research है जो हम आपसे शेयर कर रहे हैं, ये सोच के शायद आपको इससे थोड़ा हेल्प हो जाए।
और आपको थोड़ी हेल्प मिले। लेकिन एंड में देखिए इन्वेस्टमेंट आप खुद सोच समझ के करना, क्योंकि अगर आप इसमें पैसे कमाते हैं इन्वेस्टमेंट करके तो उसके अंदर पूरा प्रॉफिट आपका है और लॉस भी पूरा आपका है। तो ये आपकी खुद की रिस्क के ऊपर आप इसके अंदर वो करना, बाद में आके ये ब्लेम मत करना कि आपका स्पेकुलेशन गलत हो गया, क्योंकि हो सकता है हम हमेशा हंड्रेड परसेंट राइट नहीं हो सकते, हम ये हो सकता है एट्टी परसेंट टाइम्स राइट हो जाए लेकिन ट्वेंटी परसेंट टाइम रॉन्ग भी हो सकते हैं। तो ये चीज़ दोस्तों ज़रूर ध्यान रखिएगा bnb के अंदर इन्वेस्टमेंट करने से पहले। बाकी अगर आपको एक तरह से bnb coin के अंदर एंट्री पॉइंट का आइडिया दें तो दोस्तों आप कोशिश ये करें कि इसको दो से तीन स्लॉट के अंदर परचेज करें। एक काम करें, आपके जितने पास भी btc हैं जो आपको bnb के अंदर लगाने हैं उसको एक साथ मत लगाइएगा, पहले थोड़ा सा वेट करें। आप कोशिश करें अगर पॉइंट जीरो जीरो वन एट के अराउंड आपको मिलता है वहाँ पर थोड़ा सा इसको परचेज कर लें, ट्वेंटी परसेंट या थर्टी परसेंट जो आपको ठीक लगता है। बाकी अपने btc बचा के रखिएगा। इनकेस अगर यहाँ पर डंप आ जाता है तो उस डंप में आप उसको और पिकअप कर सकते हो, क्योंकि overall in the month of June ये डेफिनेटली price इसके ऊपर जाएगी। और प्रीवियस ट्रेंड है तो हमारे स्पेकुलेशन के अकॉर्डिंग तो दोस्तों हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि अराउंड तीन लाख बीस हज़ार satoshi तो पहुंच जाए, ताकि टू एक्स रिटर्न इसके अंदर मिल जाए। क्योंकि प्रीवियस पास्ट का आप रिकॉर्ड दोस्तों यहाँ पर देख ही सकते हैं, ऑलमोस्ट टू एक्स तो मिला ही है कम से कम एवरेज अगर एक तरह से माना जाए, जो नॉर्मल अगर ये बुल रन हटाते भी है तो। तो इस बार भी दोस्तों हम ये एक्सपेक्ट कर रहे हैं, हो सकता है टू एक्स से ज़्यादा भी मिल जाए, बाकी आगे जाने भी पता चलेगा। बाकी दोस्तों ये भी ध्यान रखिएगा, Binance ऑलरेडी खुद की ब्लॉकचेन के ऊपर वर्क कर रहा है, वो खुद का डिसेंट्रलाइज एक्सचेंज लाने की बात कर रहे हैं। तो इस चीज़ का भी कुछ भरोसा नहीं है, किसी भी दिन एकदम से Binance आके ये अनाउंस कर सकते हैं कि वो अपना टेस्टनेट लॉन्च करने वाले हैं Binance ब्लॉकचेन का, तो वो बहुत मेजर इवेंट होगा। और ध्यान रखिएगा ये जो इवेंट है ये हमको नॉर्मली पता नहीं चलेगा, ये तभी पता चलेगा जब Binance अनाउंस करेगा और तब तक price एकदम राइज कर जाएगी। तो ये coin डेफिनेटली आप थोड़ा सा पिक करके रखिए। हम आपको पहले भी काफ़ी बार वीडियोज़ में बोल चुके हैं कि इसको बाय करके रखना, Binance बहुत अच्छा रिटर्न देगा और बहुत अच्छा लॉन्ग टर्म coin है। तो अगर आप चाहें इसके अंदर थोड़ा इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। बाकी जून के अंदर अगर आपको पैसे कमाने हैं तो उसके लिए भी आपको थोड़ा हमने आइडिया दे दिया, बाकी आप खुद समझदार हैं, आप सोच समझ के इसके अंदर इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। चाहे तो उसको करेक्शन के अंदर डिप के अंदर बाय करें, फिर जैसी वेव स्टार्ट होती है और पीक पे पहुंचती है वहाँ पर सेल कर सकते हैं, फिर वापस डिप में बाय करके वापस पीक पे इसको सेल कर सकते हैं। और एग्जिट करने का टाइम आएगा तो वो एक तरह से हम फिर से कैलकुलेट करके आपको बताएंगे, क्योंकि नॉर्मली हम सजेस्ट ये करते हैं कि आप ट्वेंटी सिक्स या ट्वेंटी फिफ्थ के अराउंड निकल जाओ, क्योंकि लास्ट जो coin बना हुआ था उसके अंदर भी हमने Telegram के ऊपर यही एडवाइस किया था कि आप थर्टी फर्स्ट के अराउंड आप निकल जाओ। ऑल्दो थर्टी फर्स्ट के बाद भी थोड़ा ऊपर गया था, लेकिन हमने पहले ही एडवाइस कर दिया था कि यहाँ पर आप निकल जाना। तो इस बार भी हम रिकैलकुलेट करेंगे क्योंकि अब टाइम थोड़ा चेंज हो गया, ये दस दिन पहले आ गया जो फर्स्ट इसका रन है, तो उसके अकॉर्डिंग जो भी हमारा एनालिसिस के अकॉर्डिंग हमको लगता है research करके वो आपको Telegram के ऊपर अपडेट करेंगे। लिंक डिस्क्रिप्शन में आप ज्वाइन कर सकते हैं। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। अगर आप हमारे चैनल पे फर्स्ट टाइम आए तो सब्सक्राइब करना मत भूलिए, और अगर इस वीडियो से आपको कुछ नया सीखने को मिला है तो लाइक भी कर दीजिएगा। बाकी जल्दी और वीडियोज़ लेके आएंगे, तब तक के लिए गुड बाय।